Hello and welcome to Magnet Brains Hindi. मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट अनिल पाटीदार। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, bihar board के अंतर्गत हम लोगों ने हमारे अध्ययन शुरू कर दिया है और bihar board के सामाजिक विज्ञान class 8 का भूगोल विषय चल रहा था और भूगोल का जो किताब है हम लोग जिसका इस्तेमाल करते हैं उसका नाम है हमारी दुनिया, हमारी दुनिया का इकाई नंबर पाँच, यानी जिसका नाम है मानव संसाधन। आज हम लोग मानव संसाधन के एक विशेष टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। हालांकि टॉपिक काफ़ी छोटा है लेकिन काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें हम समझेंगे, इस टॉपिक का नाम पहले मैं आपको बता देता हूं और इस नाम का मतलब क्या होता है उसकी चर्चा भी मैं आपसे करूंगा। इसका नाम, नाम है विभिन्न दशकीय वर्षों में वर्षों में जनसंख्या वृद्धि। विभिन्न दशकीय वर्षों में जनसंख्या वृद्धि मतलब जब भारत आज़ाद हुआ था तो आज़ाद होने के बाद भारत की जनसंख्या, आज़ादी से पहले की बात कर दी जाए, 100 साल की जनसंख्या लगभग हम लोग तय करेंगे तो 100 110 साल तक में जनसंख्या जो बढ़ी है, हर 10 साल में कितनी कितनी बड़ी होगी, तो उन जनसंख्या का यहाँ पर थोड़ा सा अवलोकन हम लोग करने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं इस सेशन की। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको सभी प्रकार के वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है और आप चाहे तो हमारी वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर या फिर हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर इन सभी वीडियो को बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं सेशन की। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जिस वृद्धि दर से या जिस तरीके से भारत की जनसंख्या बढ़ रही है, ऐसा माना जा रहा है कि 2030 में भारत की जनसंख्या कितनी हो सकती है। तो ऐसा माना माना जा रहा है कि एक अरब चालीस करोड़ जनसंख्या यानी 140 करोड़ जनसंख्या 2030 तक हो सकती है, ये आंकड़ा है अगर इसी रफ्तार से बढ़ता गया तो। और तथा हमारी जनसंख्या 2030 में चीन से अधिक हो जाएगी। अगर 2030 की जनगणना अगर करवाई गई तो उसकी जनगणना के हिसाब से हमारी जनसंख्या चीन की जनसंख्या से ज़्यादा हो जाएगी, ये हमारा मानना है। ये ऐसा एक अवलोकन किया गया इस रफ्तार को लेकर के। आइए चर्चा करते हैं उन सभी वर्षों की, उन सालों की जिन जिन साल में भारत की जनसंख्या कितनी थी और अगले ही 10 वर्ष में भारत की जनसंख्या कितनी बड़ी होगी। क्या कभी 10 साल में भारत की जनसंख्या हमेशा बढ़ी ही है, कभी घटी नहीं क्या? तो एक दस एक दशकीय एक दशक ऐसा भी था दोस्तों हमारे इतिहास में जहां पर भारत की जनसंख्या एक भी ना बढ़ करके और काफी कम हो चुकी थी। तो ऐसा भी होता है कि 10 साल में जनसंख्या बढ़ी नहीं बल्कि कम भी हो गई है। तो ऐसा नहीं हो सकता कि भाई जनसंख्या कम नहीं हो सकती, एक साल ऐसा भी है हमारे पास में। आइए चर्चा करते हैं, उन कारणों की चर्चा भी करेंगे कि इस समय क्या कौन सा दौर चल रहा था। तो सबसे पहले बात करते हैं जनगणना वर्ष की। तो दो उन्नीस सौ एक से शुरुआत करते हैं और 1901 से शुरुआत करते हैं तो 1901 में जनसंख्या अगर करोड़ की बात की जाए तो सन 1901 में भारत की जनसंख्या तेईस दशमलव चौरासी करोड़ थी, मतलब तेईस करोड़ चौरासी लाख जनसंख्या थी। दोस्तों ये आज वर्तमान में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है। इतनी उस समय भारत की जनसंख्या थी और खाली भारत नहीं, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश तीनों को जोड़ दे तो उतनी जनसंख्या बताई बताई गई है ये। 1919 की 1911 की बात की जाए तो 1911 में जो जनगणना हुई थी वो हुई थी 25.20 करोड़, यानी जनसंख्या 23 से बढ़कर 10 साल में 2 करोड़ जनसंख्या बढ़ चुकी थी। दो से भी कम बढ़ी थी, तो लगभग 2 करोड़ जनसंख्या 10 साल में बढ़ी थी और इतनी होकर के 25 करोड़ हो गई थी। अगर 1921 की बात की जाए, अगले 10 साल की बात की जाए तो 1921 से में 25 करोड़ 20 लाख से कम होकर 25 करोड़ 13 लाख हो गई थी। यानी 10 साल में जनसंख्या बढ़ी तो नहीं, लेकिन इन 10 साल में जनसंख्या 7 लाख और कम हो गई, यानी 7 लाख कम हो गई। इसका मतलब इस, इस समय में एक कोई महामारी आई थी, जिस महामारी के चलते बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई। स्वास्थ्य सुविधा अच्छी न होने की वजह से मृत्यु दर बहुत ज़्यादा थी इस समय, इसी वजह से जनसंख्या वृद्धि दर काफ़ी कम हो चुकी थी, माइनस में हो गया था और 10 साल में जनसंख्या बढ़ने के बजाय और कम हो गई थी। 1931 की बात की जाए तो उन्नीस सौ इक्कीस से 1931 10 सालों में यहाँ पर लगभग 2 करोड़ जनसंख्या यहाँ पर बढ़ी है। 2 करोड़ और समथिंग कुछ लाख यहाँ पर बढ़ी है, तो लगभग 2 करोड़ के आसपास जनसंख्या 10 साल में बढ़ी है। फिर अगले 10 साल की बात की जाए, 1941 की बात की जाए तो 1941 में यहाँ पर 3 करोड़ जनसंख्या बढ़ी है। यहाँ पर कितनी बढ़ी है? प्लस 3 करोड़ जनसंख्या बढ़ी है। और 1941 से 1951 जब देश आज़ाद हो चुका था तो 1951 में 36 करोड़ हो चुकी थी। इसका मतलब यहाँ पर प्लस 5 करोड़ जनसंख्या बढ़ी है, 5 से थोड़ा कम था, साढ़े चार करोड़ मान ली जाए तो लगभग साढ़े चार पाँच करोड़ बढ़ी है। तो मैं सेवन फोर पॉइंट फाइव लिख देता हूँ, जो लगभग इतनी बढ़ी थी, 5 करोड़ बढ़ चुकी थी। 1951 से 1961 संपूर्ण आज़ादी का काल था ये, और इस आज़ादी के काल में भारत की जो जनसंख्या बढ़ी थी वो बढ़ी थी टोटल 8 करोड़ के लगभग, लगभग 8 करोड़ जनसंख्या बढ़ चुकी थी। तो दोस्तों 1951 से 1961 के दौरान सबसे ज़्यादा जनसंख्या यहाँ पर आपको बढ़ती हुई दिखाई दे रही होगी। 36 से 36 करोड़ से सीधा हम लोग 43 करोड़ के आसपास हो चुके थे। अब आइए बढ़ते आगे, तो 7 से 8 करोड़ जनसंख्या उस समय बढ़ी थी। 1961 से 1971 की बात की जाए तो यहाँ पर कितनी थी? 43 थी और यहाँ पर हो गई 54, तो लगभग यहाँ पर 9 करोड़ जनसंख्या बढ़ी है। लगभग कितनी बढ़ी है यहाँ पर? 10-11 करोड़ बढ़ चुकी है, क्षमा करें ज़्यादा बढ़ी है। तो यहाँ पर प्लस 11 करोड़ जनसंख्या हमारी बढ़ी 1961 से 1971, तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जनसंख्या ग्रोथ रही है। और 1981 में यानी 71 से 81 के बीच में हमारी जनसंख्या हो गई थी 68 हो गई थी यहाँ पर, तो 68 हो गई थी, इसका मतलब क्या हो गया? 68 हो गई थी, इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर टोटल जनसंख्या हमारी 10 करोड़ से भी ज़्यादा हो गई। देखो दोस्तों, अब 10 करोड़ का आंकड़ा हमने यहाँ से ही क्रॉस कर दिया था। अब हमारी जनसंख्या यहाँ पर लगभग 14 करोड़ प्लस हो चुकी थी। तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ रेट वाला ईयर चल रहा था कि 14 करोड़ जनसंख्या बढ़ चुकी थी। उन्नीस सौ इक्यानवे में, इक्यासी से इक्यानवे में हमारी जनसंख्या कितनी बढ़ी थी आप सोच सकते हैं, सबसे ज़्यादा जनसंख्या बढ़ती हुई आपको दिखाई दे रही है यहाँ पर। और लगभग यहाँ पर हमारी जनसंख्या लगभग 24 करोड़ बढ़ चुकी थी। आप सोच सकते हैं, क्षमा करें चौबीस नहीं, आ, इसको कम करना है, लगभग हमारी जनसंख्या यहाँ पर बढ़ चुकी थी 20 करोड़, 20 करोड़ के आसपास, 20 से तो कम है, यहाँ पर बढ़ चुकी है हमारी। तो अड़सठ और चौरासी की बात की जाए तो जनसंख्या यहाँ पर बढ़ के आती है आपकी 16 करोड़, यानी 14 के बाद सबसे ज़्यादा यहाँ पर ग्रोथ रेट देखी गई। तो अड़सठ से चौरासी हो गया। 2001 की बात की जाए तो 2001 में जनसंख्या हमारी 100 अरब पार कर गई थी, 102 अरब हो गए थे दोस्तों, बताओ कितना हो सके थे। तो 16 करोड़ तो ये हो गई, सो यहाँ पर लगभग 18 करोड़ जनसंख्या बढ़ी। सोचो लगातार जनसंख्या बढ़ रही थी। और यहाँ की बात की जाए तो यहाँ पर लगभग हमारी जनसंख्या 19 करोड़ के आसपास बढ़ चुकी थी। तो लगातार जनसंख्या हमारी बढ़ती ही जा रही है। लेकिन ये जो साल दिख रहे हैं आपको, ये 14 करोड़ 16 करोड़, ये बहुत ज़्यादा ग्रोथ रेट है क्योंकि ऑलरेडी जनसंख्या काफ़ी कम थी। अब तो 121 करोड़ हो गई, तो अगले 10 साल में कितनी बढ़ने वाली यहाँ आप लगा सकते हैं अंदाज़ा। तो सोचो 2011 में जो जनसंख्या है और 1901 यानी 100 साल में हमारी जनसंख्या 100 करोड़ के आसपास बढ़ चुकी है। सोचो इतनी जनसंख्या हो चुकी है। तो जनसंख्या वृद्धि दर का ये जो तालिका है हमें काफ़ी कुछ चीज़ें बताती है कि कहाँ से कहाँ तक वृद्धि दर पहुँच चुकी है। छोटा सा टॉपिक था, इसे हमने समझा है और जानकारी भी हमने निकाल ली है। तो ये भी जरूर करें कि सबसे ज़्यादा कितने 10 साल में कहाँ पर लोग बढ़े हैं। तो अभी तो देखा जाए तो 19 करोड़ लोग, 18-19 करोड़ के आसपास लोग जो बढ़े हैं वो 2001 से 2011 में बढ़े हैं। दोस्तों अगर आपको सारे के सारे वीडियो सीक्वेंस में यूट्यूब पर नहीं मिल रहे तो घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप लोगों के लिए लेकर के आया है 100% मुफ्त शिक्षा जो आपको मिलेगी हमारी वेबसाइट पर भी। यानी अगर आपको यूट्यूब पे प्रॉब्लम हो रही है तो वेबसाइट पर जा सकते हैं और हमारी वेबसाइट पर का नाम है magnet brains डॉट कॉम, जो आपको प्रोवाइड करता है India's number one hundred percent free online educational platform. और यहाँ पर आप अपने टॉप कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं, जहाँ आपको bihar board class 8 से क्लास 12 मिलेगा। यहाँ पर आप class 8 को क्लिक कर सकते हैं और जैसे आप class 8 क्लिक करेंगे आपके सामने कक्षा 8वीं के टीचर आ जाएंगे। अब आप इनमें से अपने जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है उसके नीचे लिखा हो वॉच now, watch now पर करिए क्लिक और सीधे आप पहुंच जाएंगे वॉच ऑल वीडियोस पर। यहाँ पर आपको अपना लेक्चर सेलेक्ट करना है। जैसे आप अपना लेक्चर सेलेक्ट करेंगे वैसे आप सीधे पहुंच जाएंगे अपने वीडियो पर। अब आप अपने आराम से नोट्स बना सकते हैं, अपने दोस्तों को बता सकते हैं और पूरा वीडियो बिना किसी एड के, बिना किसी डिस्टर्बेंस के देख सकते हैं।
क्योंकि दोस्तों Magnet Brains आप लोगों के लिए लेकर के आया है 100% मुफ्त शिक्षा, जो class 8 से क्लास 12 तक के bihar board के सभी विद्यार्थियों को प्रोवाइड की जाती है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो बहुत अच्छा लग रहा है तो कृपया कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल को और हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, thank you very much.